समाजवादी पार्टी के नेता और उत्तर प्रदेश के पूर्व मंत्री स्वामी प्रसाद मौर्य ने रामचरितमानस को लेकर विवादित बयान दिया है। उनके इस बयान पर संत महात्माओं के साथ ही जो हिंदूवादी संगठन है उन्होंने तीखी प्रतिक्रिया जताई है। स्वामी प्रसाद मौर्य के खिलाफ कड़ी कार्रवाई किए जाने की मांग की है। Prayagraj में इन दिनों माघ का मेला चल रहा है। यहाँ विश्व हिंदू परिषद का भी कैंप लगा हुआ है और विश्व हिंदू परिषद स्वामी प्रसाद मौर्य के इस बयान पर क्या कुछ सोचता है, इस बारे में हम बात करते हैं। परिषद के केंद्रीय मंत्री और प्रवक्ता अशोक तिवारी जी हमारे साथ हैं। सर, पहले बिहार के शिक्षा मंत्री ने विवादित बयान दिया, तीखी प्रतिक्रिया आप लोगों की तरफ से जताई गई। अब स्वामी प्रसाद मौर्य भी वही भाषा बोल रहे हैं, क्या कहना है?
देखिए, स्वामी प्रसाद मौर्य का स्वभाव, उनका विचार, उनका चरित्र जग जाहिर है और इसलिए कई बार मुझे लगता है कि सस्ती और झूठी लोकप्रियता प्राप्त करने के लिए लोग सब ऐसा बोलते हैं, तो ऐसे लोगों की प्रत्येक बात का जवाब दिया जाए यह मैं उचित नहीं मानता। और इसलिए वो उनका बोलना, ये सब कहना, ये उनका एक स्वभाव है। उनको लगता है कि इसी प्रकार से बोल करके, किसी को भी कुछ भी कह करके हम लोकप्रियता प्राप्त कर सकते हैं। ये सब झूठी और सस्ती है लोकप्रियता है और इसलिए इसमें बहुत ज़्यादा बोलने का, बताने का कोई कारण नहीं है। चंद्रशेखर जो बिहार के मंत्री हैं, उन्होंने कह दिया। अभी वही स्वामी प्रसाद थे जो भाजपा के पैरों तले कुछ दिन पहले गिड़गिड़ा रहे थे, जब भाजपा से अलग हो गए तो अब इस तरह के बयान देने लगे। इन सब पर कोई दम नहीं इनके इस बातों में।
क्या ये जानबूझकर इस तरीके की विवादित बयान की जाती
ये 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 सब जानबूझ के करते हैं। केवल मैंने बताया ना, सस्ती लोकप्रियता प्राप्त करने के लिए, झूठी लोकप्रियता प्राप्त करने के लिए। अब कोई पूछ नहीं रहा है तो कहीं ना कहीं कुछ मीडिया में नाम आना चाहिए, तो इसलिए। और मैंने आपसे कहा कि इन पर कोई प्रतिक्रिया देने का कोई कारण नहीं है।
है? माघ मेले में जो संत महात्मा मौजूद हैं उनके इस बयान को लेकर काफी दुखी हैं, काफी नाराजगी उनके अंदर है जो है, और वो चाहते हैं कि इनके खिलाफ कार्रवाई हो।
कार्रवाई करेंगे कोई ना कोई, अगर ऐसा कुछ होगा तो भाई देखेंगे, विचार करेंगे उस पर, यदि संतों की इच्छा है तो।
क्या आपको ये नहीं लगता कि अखिलेश जी को कम से कम इस मामले में आगे आना चाहिए, उनको पहल करके माफी मांगना चाहिए या स्वामी प्रसाद मौर्य के खिलाफ कार्रवाई करनी चाहिए?
भाई अखिलेश जी के अंदर अगर इतनी हिम्मत होगी कि वो स्वामी स्वामी प्रसाद मौर्य को दबा सकते हैं, उनको डांट सकते हैं, दपट सकते हैं, तो अखिलेश जी करेंगे। अखिलेश जी को यदि लगेगा कि नहीं नहीं और उल्टा हो जाएगा, स्वामी प्रसाद उन्हीं को कुछ सुनाने लगेंगे, तो कैसे कर सकते हैं? ये तो अखिलेश जी को स्वयं अपनी पार्टी का अनुशासन बना के रखना चाहिए कि मेरी पार्टी में कैसे लोग रहने चाहिए, ठीक है ना। समाज का विरोध करने वाले असामाजिक तत्व, इनको पार्टी में रखना है, या जिनकी मान्यता ठीक से है, जो ठीक से सकारात्मक विचारों को रखते हैं, ऐसे लोगों को रखना है। अब रामचरित मानस, बाबा तुलसीदास ये दुनिया में माने प्रतिष्ठित हैं। केवल स्वामी प्रसाद मौर्य या चंद्रशेखर जैसे सिरफिरे लोगों के कहने से थोड़ी उनकी जो योग्यता है वो कम हो जाएगी।
ऐसे लोग बार-बार सनातन धर्म की छवि धूमिल करने का काम करते हैं। दो दिन बाद यहाँ पर संत सम्मेलन का आयोजन किया जा रहा है, क्या ऐसे लोगों के खिलाफ कार्रवाई की मांग को लेकर भी कुछ संत सम्मेलन में चर्चा की जाएगी?
नहीं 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 नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। हमारे संत सम्मेलन के विषय तय हैं। ये तो बहुत लोग हैं, ऐसे यदि हम सब पर प्रतिक्रिया और संत सम्मेलन करने लगेंगे तो हम लोग तो यही करते रह जाएंगे। हमारे विषय पहले से तय हैं, हमारा एजेंडा पहले से तय रहता है, हम उसी पर बातचीत करते हैं।
तो बिल्कुल ये अशोक तिवारी जी हैं जिनका साफ तौर पर कहना है कि ये जानबूझकर सस्ती लोकप्रियता पाने के लिए इस तरीके की विवादित बयानबाजी की जाती है, इसे ज़्यादा तूल दिए जाने की ज़रूरत कतई नहीं है। कैमरामैन अनुराग द्विवेदी के साथ मोहम्मद मोइन, ABP Ganga, Prayagraj.
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।